आज है 4 फरवरी 2023 का जो current affair के क्वेश्चन। आज के जो current affair है बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है और तो लास्ट तक बने रहिए। तो आइए आज पढ़ते हैं जो भारत सरकार में जो योजनाएं चलाई गई थी, आज हम उनका रिवीजन करेंगे। तो आइए देखते हैं। प्रोजेक्ट बोल्ट बांस की खेती के लिए स्टार्ट किया गया था। पीएम आत्मनिर्भर स्वास्थ्य योजना यह वाराणसी से चलाया गया था। ग्राम उज्ज्वला योजना जो आरा विहार एलईडी योजना थी वह थी ग्राम उज्ज्वला योजना। तेजस अनुराग ठाकुर जो दुबई में जो जॉब स्किल बेरोजगारी के लिए चलाया गया था, जो विदेशों में रोजगार प्राप्त देने के लिए यह तेजस स्किल योजना चलाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मातृत्व उद्यमिता हरियाणा, मातृत्व उद्यमिता यह हरियाणा से चलाया गया था। Next, women at the rate work जो है कर्नाटक से में चलाया गया था। जो कर्नाटक की जो महिला है जो गैर काजी महिलाओं के लिए चलाया गया था। विनय स्मृति योजना यह कर्नाटक से स्टार्ट हुई थी, जो कर्नाटक सरकार ने चलाई। युविका यह इसरो द्वारा चलाई गई योजना थी। युविका योजना इसरो जो युवा वैज्ञानिक है उनके लिए चलाई गई थी युविका योजना। नेक्स्ट आती है सुजलाम 2.0, यह 22 मार्च 2022 में चलाई गई थी। आयुष्मान भारत 23 सितंबर 2018 में रांची से चलाई गई थी आयुष्मान भारत, याद रखना। नेक्स्ट, मेरी पॉलिसी मेरा हाथ, यह अभियान पीएम फसल बीमा योजना से संबंधित है। अम्मा बहिनी, जो अम्मा बहिनी है वह सिक्किम से संबंधित है, यह योजना सिक्किम से संबंधित है। संभव एंड स्वावलंबन यह MSME plastic से संबंधित है। नॉन मूल्यवान योजना तमिलनाडु से संबंधित है। नेक्स्ट आता है कौशल्या मातृत्व, कौशल्या मातृत्व छत्तीसगढ़ से संबंधित है। नेक्स्ट, मृदा स्वास्थ्य कार्ड, मृदा स्वास्थ्य कार्ड 19 फरवरी 2015 को चलाई गई थी। नव भारत साक्षरता कार्यक्रम यह 2022 से 2027, तो इसको 17 से 2027 तक होगा। नव भारत साक्षरता कार्यक्रम। Adult for education for all, यह नव भारत साक्षरता के अधीन आती है, जो adult education for all. जीवा कार्यक्रम, यह नाबार्ड द्वारा पर्यावरण अनुकूलन खेती के लिए चलाया गया था, जो जीवा कार्यक्रम। प्रोजेक्ट अहरण, यह असम सरकार द्वारा चलाया गया था प्रोजेक्ट। तो ये थे आज के जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। आइए देखते हैं आज का current affair.
क्वेश्चन नंबर 1, हाल ही में किसने मॉर्गन स्टैनली ने किसे भारत के लिए कंट्री हेड नियुक्त किया है? आपके ऑप्शन है सिद्धार्थ शर्मा, अरुण कोहली, माधवेंद्र सिंह या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो मॉर्गन स्टैनली ने अरुण कोहली को भारत के लिए कंट्री हेड नियुक्त किया है। तो ऑप्शन इसका बी राइट आंसर होगा। यह है मॉर्गन स्टैनली जो अरुण कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल कहाँ शुरू हुआ? आपके ऑप्शन है मंदसौर, जयपुर, भुवनेश्वर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो एशिया का फ्लोटिंग फेस्टिवल है वह मंदसौर में आयोजित किया जा रहा है। मंदसौर यह मध्य प्रदेश में स्थित है और मध्य प्रदेश का जो सीएम है वह है शिवराज सिंह ठाकुर और यहाँ के जो गवर्नर है वह है मंगू भाई छगन भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लड़कियों के लिए आरोहणी पहल परीक्षण कार्यक्रम शुरू किया? आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा जो लड़कियों के लिए आरोहणी जो पहल परीक्षण कार्यक्रम शुरू किया है वह किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने। उत्तर प्रदेश के जो वर्तमान में जो सीएम है वह है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के जो गवर्नर है वह है श्रीमती आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने नई दिल्ली में भारत भ्रमण 2023 पहल की शुरुआत की? जो आपके ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, पीयूष गोयल, जी किशन रेड्डी या इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में नई दिल्ली में जो भारत भ्रमण 2023 की पहल शुरुआत की है वह की है जी किशन रेड्डी ने। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा सी।
जी किशन रेड्डी। जी किशन रेड्डी सिकंदराबाद से सांसद है और यह केंद्रीय गृह राज्य मंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया गया? आपके ऑप्शन है 31 जनवरी, 2 फरवरी, 1 फरवरी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो विश्व आर्द्र भूमि दिवस है वह 2 फरवरी को मनाया गया। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। 1 फरवरी को मनाया गया था भारतीय तटरक्षक, तो 47वां दिवस मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अडानी ग्रुप ने किस देश में हाइपा बंदरगाह अधिग्रहण किया? आपके ऑप्शन है सिंगापुर, इंडोनेशिया, इजराइल या इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में जो अडानी ग्रुप ने इजराइल में हाइपा बंदरगाह का अधिग्रहण किया है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, इजराइल। इजराइल के अभी जो वर्तमान में प्रधानमंत्री है वह है नेफ्ताली बेनेट और यहाँ के जो राष्ट्रपति है वह है रेबेन रिवेलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने बंगाल सब एशिया नए जनरल ऑफिसर कमांडिंग के रूप में कार्यभार संभाला है? तो आपके ऑप्शन है रॉबर्ट जेस, कार्तिक आडवाणी, एच धर्मराजन या इनमें से कोई नहीं। तो बंगाल के जो सब एरिया नए जनरल ऑफिसर कमांडिंग के रूप में कार्यभार संभाला है वह संभाला है एच धर्मराजन। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सेमीकंडक्टर उद्योग में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए भारत किस देश के साथ स्टार टास्क फोर्स बनाने पर सहमत हुआ? तो आपके ऑप्शन है चीन, अमेरिका, रूस या मलेशिया। तो सेमीकंडक्टर उद्योग में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए भारत ने अमेरिका के साथ टास्क फोर्स बनाने के में इस पर सहमत हुआ है। अमेरिका का राष्ट्रपति कौन है? Joe Biden.
और भारत का प्रधानमंत्री कौन है? भारत का प्रधानमंत्री है वह है नरेंद्र मोदी और यहाँ के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश को 2025 में मैड्रिड इंटरनेशनल बुक मेले के थीम देश के रूप में आमंत्रित किया गया है? तो आपके ऑप्शन है भारत, बांग्लादेश, सऊदी अरब या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा भारत। भारत को 2025 मैड्रिड इंटरनेशनल बुक मेले की थीम के रूप में आमंत्रित किया है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आरबीआई की रिपोर्ट आई है हाल ही में आरबीआई की रिपोर्ट आई कि किस राज्य से सबसे ज़्यादा जीएसटी प्राप्त हुआ है? तो सबसे ज़्यादा जीएसटी जो आरबीआई को कहाँ से प्राप्त हुआ है? आपके ऑप्शन है केरल, महाराष्ट्र, राजस्थान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा जो आरबीआई की रिपोर्ट में से जो जीएसटी सबसे ज़्यादा जीएसटी पाई है वह पाई है महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र के अभी जो वर्तमान में जो सीएम है वह है एकनाथ शिंदे और यहाँ के जो गवर्नर है वह है एम सुब्बरायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे नामीबिया में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन है सुमंत मिश्रा, अरिंदम बागची, एम सुब्रवायु या इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में जो नामीबिया में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया है वह क्या है? एम सुब्रायडू को किया है। नामीबिया से जो भारत में 8 चीते लाए गए थे, 8 चीते लाए गए थे जिसमें से 3 नर चीते थे और यह इन चीतों को जो मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में छोड़ा गया और जो चीतों की सुरक्षा के लिए चीता मित्र लगाए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मैनुएला रोक रोके किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त हुई है? तो मैनुएला रोक रोके, आपके ऑप्शन है कुवैत, इक्वेटोरियल गिनी, सूडान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा जो मैनुएला रोक रोके हैं वह इक्वेटोरियल गिनी की देश की पहली प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त हुई है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर ने शंघाई सहयोग संगठन फिल्म फेस्टिवल 2023 की मेजबानी की? आपके ऑप्शन है फड़, मुंबई, नई दिल्ली या इनमें से कोई नहीं। तो शंघाई सहयोग संगठन फिल्म का फेस्टिवल यह बम्बई में हुई है। बम्बई राज्य महाराष्ट्र का एक राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को किस देश के लिए आजीवन उपलब्धि से सम्मानित किया गया है? आपके ऑप्शन है यूके, संयुक्त अरब अमीरात, अर्जेंटीना या इनमें से कोई नहीं। तो पूर्व प्रधानमंत्री भारत के जो डॉक्टर श्री मनमोहन सिंह जी को यूके के द्वारा आजीवन उपलब्धि में सम्मानित किया गया है। यूके, यूनाइटेड किंगडम, और यहाँ के यानी कि ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री है वह है ऋषि सुनक। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय सेना का अभ्यास तोपची आयोजन किया गया है, तो कहाँ किया गया है? आपके ऑप्शन है मैसूर, तिरुपति, देवलाली या इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय सेना का अभ्यास तोपची का आयोजन देवलाली में किया गया है और देवलाली महाराष्ट्र का एक स्थान है।
देखते हैं 3 फरवरी का current affair का रिवीजन। हाल ही में G20 international financial architecture working group की 2 दिवसीय बैठक कहाँ संपन्न हुई? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा चंडीगढ़, जो पंजाब में इसकी बैठक हुई। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रजनेश गुणेश्वरन ने कहाँ ITF पुरुष टेनिस टूर्नामेंट का फाइनल जीता? तो आपके ऑप्शन है कुवैत, UAE, Argentina या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा कुवैत। कुवैत में जीता है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आंध्र प्रदेश ने अपनी नई राजधानी घोषित की है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम को आंध्र प्रदेश की नई राजधानी घोषित की गई है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने अल मिनहाद शहर का नाम बदलकर हिंद शहर रख दिया गया? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा UAE। Next question, जो ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में समता कुंभ की शुरू हुआ? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा तेलंगाना। तेलंगाना में समता कुंभ का शुरू हुआ है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार भारत की जीडीपी ग्रोथ कितने परसेंट रहने का अनुमान है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा 6.5% का अनुमान लगाया जा रहा है कि भारत की जीडीपी ग्रोथ रहने का अनुमान है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की पुरुष हॉकी टीम के मुख्य कोच ग्राहम रीड ने इस्तीफा दिया है? तो यह है भारत के पुरुष हॉकी टीम के जो कोच है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने the poverty of political economy नामक बुक जो किताब लिखी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा Meghnad Desai. Meghnad Desai the poverty of the political economic नामक किताब नहीं लिखी है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में शांति भूषण का निधन हुआ, वह कौन थे? तो शांति भूषण वकील थे, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में G20 science 20 की बैठक हुई है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा पांडुचेरी। पांडुचेरी में G20 science की बैठक हुई है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने 46वें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता बुक मेले का उद्घाटन किया है? तो आपका इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा ममता बनर्जी ने 46वें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता बुक मेले का उद्घाटन किया है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल ने अपना 47वां स्थापना दिवस कब मनाया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा 1 फरवरी को जो भारतीय तटरक्षक बल ने अपना 47वां स्थापना दिवस बनाया है। तो ऑप्शन इसका बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ताड़ के तेल की खेती के लिए किस राज्य सरकार ने पतंजलि फूड के साथ समझौता किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा नागालैंड। नागालैंड सरकार ने पतंजलि फूड के साथ समझौता किया है। तो ऑप्शन बी सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में यूनिलीवर के नए सीईओ कौन बने हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा हेनर मुसाकर, जो यूनिलीवर के नए सीईओ बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रिलायंस ने किस देश के बिस्किट निर्माता मालिक बान के साथ समझौता किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा श्रीलंका। जो श्रीलंका के साथ रिलायंस ने बिस्किट निर्माता मालिकबान के साथ समझौता किया है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तो ये थे 3 फरवरी 2023 के current affair का रिवीजन। तो जो इस चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ में ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताना और इस चैनल को लाइक कर, इस वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों में शेयर कर दो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।